हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और आप लोगों की तैयारी बेहतर चल रही होगी। So guys, CRPF head constable ministerial SI का 23 फरवरी का तीनों शिफ्टों का एग्ज़ाम ख़त्म हो चुका है। तो इस वाले वीडियो में हम लोग रीजनिंग का एक प्रैक्टिस सेट सॉल्व करेंगे। तो अगर आप लोगों का 24 फरवरी को एग्ज़ाम है, तो जिन बच्चों का कल एग्ज़ाम है तो उन बच्चों को इस वीडियो को देखकर जाना है, क्योंकि रीजनिंग के क्वेश्चन इसी टाइप के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं हर शिफ्ट में। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें।
प्रश्न संख्या बावन से तिरपन के लिए उस विकल्प को चुनिए जो अन्य तीन विकल्पों से भिन्न है। जैसे कि बावन क्वेश्चन है आपका, इसमें क्या हुआ, चार ऑप्शन दे दिए गए हैं और इसमें से आपको क्या बताना है, भिन्न बताना। मतलब क्या होता है कि चार ऑप्शन दे दिए जाते हैं, इसमें से तीन विकल्प जो होते हैं वो समान हो जाते हैं और एक जो विकल्प बचता है वो अन्य तीनों से क्या हो जाता है, भिन्न हो जाता है, अलग हो जाता है, असंगत हो जाता है, विषम हो जाता है। ये सभी नाम होते हैं। तो बावन में आपका विषम कौन सा होगा? सारनाथ, ऑप्शन सी। क्योंकि सारनाथ जो है ये आपका क्या है, धार्मिक स्थल है, लेकिन कुरुक्षेत्र, हल्दी घाटी और पानीपत ये तीनों क्या हैं, युद्ध क्षेत्र हैं। अगला है तिरपन में आपका क्या होगा? तिरपन में देखिए ऑप्शन ए चेक करते हैं। देखिए कागज पर पेंसिल से लिखा जाता है, सिर पर टोपी पहनी जाती है, भेंट पर आवरण होता है, लेकिन स्याही जो है दबात में नहीं रखी जाती है, दबात में स्याही रखी जाती है। तो आपका विषम कौन सा हो जाएगा? Option C. अगला, यदि ए बराबर पाँच, बी बराबर छः, सी बराबर तीन, डी बराबर आठ, तो सोलह, पाँच, सत्ताईस, उनतीस, नौ, बाईस, तेईस अंकों से कौन सा शब्द बनेगा? तो सबसे पहले देखिए ए बराबर पाँच दिया हुआ है तो एक्चुअल में ए का कोड कितना होता है, एक होता है, लेकिन दिया हुआ है पाँच, तो एक से पाँच बनने में कितना जुड़ रहा है, चार जुड़ रहा है। अब देखिए बी का कोड एक्चुअल में होता है दो, लेकिन दिया हुआ है छः, तो दो से छः बनने में क्या हो रहा है, चार जुड़ रहा है। और सी का कोड एक्चुअल में होता है तीन, तो तीन से सात बनने में क्या हो रहा है, चार जुड़ रहा है। अब देखिए डी का कोड होता है चार, तो चार से आठ बनने में क्या हो रहा है, चार जुड़ रहा है। प्रत्येक अल्फ़ाबेट कोड और कोड में क्या हो रहा है कि चार चार जुड़ रहे हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, इसमें चार चार जोड़ रहे हैं। अब हम लोग जो नंबर नीचे दिए गए हैं ये सभी, इसमें सभी में चार चार जुड़े हुए हैं, तो हमें एक्चुअल अल्फ़ाबेट पता करने के लिए सभी में से चार चार घटाना पड़ेगा, तब हमें एक्चुअल अल्फ़ाबेट मिलेंगे। अगर देखिए सोलह में चार घटाएंगे तो आपका बारह आ जाएगा, और बारह किसका होता है, एल का। अब इसी प्रकार पाँच में चार घटाएंगे तो एक आ जाएगा, एक किसका होता है, एक, ये होता है ए का। इसी प्रकार सत्ताईस, अब देखिए सत्ताईस दिया हुआ है, सत्ताईस में चार घटाएंगे तो आपका कितना आ जाएगा, तेईस। तेईस किसका होता है, डब्लू का। अब उनतीस में चार घटा देंगे तो आपका कितना आ जाएगा, तब देखिए आपका आ जाएगा पच्चीस। पच्चीस किसका होता है? वाई का। अब नौ में चार घटाएंगे पाँच, पाँच किसका होता है? ई का। अब बाईस में चार घटाएंगे तो आपका आ जाएगा अठारह, अठारह किसका होता है? आर का। अब तेईस में चार घटाएंगे तो आपका कितना आ जाएगा? उन्नीस, उन्नीस किसका होता है? इसका। तो आपका कौन सा शब्द बन गया? लायर्स। तो option B is right answer. अगला देखिए क्वेश्चन क्या है, कुछ समीकरण किसी विशेष प्रणाली के आधार पर हल किए गए हैं, इसी आधार पर हल ना किए गए समीकरण का सही उत्तर बताना है। जैसे कि पहला समीकरण आपका दिया हुआ है, ये पाँच सौ तिहत्तर बन रहा है। तो हम लोग इससे क्वेश्चन में क्या करते हैं, देखिए तीन को ए मान लेते हैं, पाँच को बी और सात को सी। इससे आपका क्या बनना है? पाँच सौ तिहत्तर। पाँच को क्या माना है? बी, सात को माना है सी, तीन को माना ए, मतलब ये बी सी ए टर्म में बन गया। यही तरीका आगे अप्लाई करेंगे, आठ को ए माना और बी फिर सी, इससे आपका क्या बनना है? छः सौ अड़तीस। छः को क्या माना है? वी, तीन को क्या माना है? सी और आठ को माना ए। ये भी देखिए बी सी ए टर्म में बन गया। अब आगे भी अप्लाई करेंगे ए बी सी, सात को माना है वी, पाँच को माना है सी और तीन को माना ए, ये भी देखिए बी सी ए टर्म में बन गया। तो यही सेम टू सेम तरीका हम लोग जो क्वेश्चन मार्क पूछा गया है इसमें अप्लाई करेंगे। आठ को मानेंगे ए, छः को मानेंगे बी, चार को मानेंगे सी। अब देखिए इसको भी हम लोग बी सी ए टर्म में बनाएंगे, बी सी ए। बी का कोड क्या है? बी का कोड माना है छः, सी का कोड क्या है? चार, ए का कोड क्या है? आठ। तो आपका क्या हो जाएगा आंसर? छः सौ अड़तालीस। Option C is right answer. ये क्वेश्चन क्या कहता है, दिए गए समीकरण को संतुलित करने तथा स्टार चिन्हों को प्रतिस्थापित करने के लिए गणितीय चिन्हों का सही क्रम चुनिए। आपका समीकरण दिया हुआ है और एक ऐसा ऑप्शन चुनना है जिसमें चिन्हों को लेने पर ये जो समीकरण दिया हुआ है ये दोनों पक्ष जिसमें बराबर हो जाएं, मतलब एल एच एस बराबर आर एच एस हो जाए। तो गाइज वो आपका समीकरण क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा ऑप्शन बी। तो देखिए क्वेश्चन है टू पहले स्टार की जगह पर आपका पहला चिन्ह आ जाएगा मल्टीप्लाई, फिर थ्री दूसरे स्टार की जगह पर आ जाएगा दूसरा चिन्ह माइनस, फिर टू तीसरे स्टार की जगह पर तीसरा चिन्ह प्लस, फिर चौथे स्टार की जगह पर चौथा चिन्ह बराबर आठ। अब अगर हम लोग एल एच एस वाला सॉल्व करें तो वो आठ के बराबर आना चाहिए। तो सॉल्व कर लेते हैं, इसमें बॉडमास रूल अप्लाई करते हैं। सबसे पहले मल्टीप्लाई सॉल्व करेंगे तो दो तीन छः माइनस दो प्लस चार इज इक्वल टू आठ। तो देखिए छः चार दस होता है, दस में से दो जाएगा तो आपका आ जाएगा आठ, आठ बराबर आठ, दोनों पक्ष आपके बराबर हो गए, तो option B is right answer. अगला देखिए क्वेश्चन क्या है, एप्रिसिएशन को एक कोड भाषा में ये कोड लिखा जाता है, तो उस कोड भाषा में रिसेप्शन को किस प्रकार लिखा जाएगा। तो सबसे पहले एप्रिसिएशन के एप्रिसिएशन के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, A double P आर ई और C I A T I O N, यह हो गया। अब इनके नंबर भी लिख देते हैं हम लोग, क्या क्या नंबर हैं। ए का कोड कितना है? एक। फिर पी और पी का कोड कितना है? डबल बार पी है तो सात और सात। फिर देखिए आर का कोड कितना दिया हुआ है? आठ। ई का कोड कितना है? तीन। सी का कोड कितना है? दो। और फिर आई का कोड कितना है? चार। फिर ए का कोड पीछे लिख चुके हैं कितना स्टार्टिंग में? एक, तो एक ही दिया हुआ है। फिर टी आई ओ एन, इसका हो जाएगा नौ, आई का कोड हो जाएगा चार, ओ का कोड हो जाएगा छः, एन का कोड हो जाएगा पाँच। अब हमें रिसेप्शन के बताना है कि क्या कोड आएगा, तो रिसेप्शन के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं। R E C E P T I O N. अब इनके नंबर लिख देते हैं। तो रिसेप्शन में आर का कोड क्या हो जाएगा? तो एप्रिसिएशन में आर का कोड ऊपर कितना है? आठ, तो आठ लिख दिया। ई का कोड कितना ऊपर दिया हुआ है? तीन, तो तीन लिख दिया। सी का कोड ऊपर कितना है? दो, तो दो लिख दिया। ई का कोड हम लोग आगे लिख चुके हैं कितना? तीन, तो तीन लिख दिया। अब रिसेप्शन में पी अल्फ़ाबेट आ रहा है, तो पी का कोड ऊपर कितना है? सात, तो सात लिख दिया। अब T I O N, T I O N कितना है पीछे? चौरानवे पैंसठ, तो चौरानवे लिख दिया और पैंसठ लिख दिया। और आपका नंबर जो मिला यही आपका आंसर हो जाएगा। और ये कौन से ऑप्शन में आ रहा है अप्रिसिएशन? तो देखिए गाइज इसका जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, आठ सौ बत्तीस, आठ सौ बत्तीस दिया है। फिर कितना है? तीन सौ उन्यासी, तीन सौ उन्यासी, चार सौ पैंसठ, चार सौ पैंसठ, तो option B is right answer. अगला देखिए, कोर्स को एक कूट भाषा में इससे लिखा जाता है, तो उस कूट भाषा में वृत्त को, ब्रीथ को कैसे लिखा जाएगा? तो सबसे पहले कोर्स के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, C O U R S E. इससे आपका क्या बन रहा है? इससे आपका बन रहा है ई बन रहा है, और क्या बन रहा है गाइस? ई के बाद एस, फिर आर, फिर यू ओ सी, ये बन रहा है आपका। अब देखिए गाइस कैसे ये हुआ है, कलर को थोड़ा सा चेंज करते हैं। पहला अल्फ़ाबेट जो देखिए लास्ट में चला गया सी, फिर स्टार्टिंग से दूसरा अल्फ़ाबेट लास्ट से दूसरे नंबर पर हो गया। यू जो अल्फ़ाबेट है ये भी देखिए नीचे चला गया, आर जो है ये भी ऊपर आ गया, एस जो है ऊपर आ गया और लास्ट वाला पहले पे चला गया। मतलब जो है कोर्स के अल्फ़ाबेट हैं वो पीछे से पलट गए, मतलब पहला वाला लास्ट में चला गया, पीछे से आपके हो जाएंगे और लास्ट वाला पहले पे आ जाएगा। ऐसा आपका पलटा हुआ हुआ है। यही कोर्स हम लोग ब्रीथ में लगाएंगे, तो ब्रीथ के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, B R E A T H, पीछे से सारे अल्फ़ाबेट आगे करेंगे। ओके गाइस, तो एच जो है वो आगे आ जाएगा, एच लिख दिया। फिर टी जो है आगे आ जाएगा, टी लिख दिया। फिर ए जो है आगे आ गया, ये लिख दिया, ई लिख दिया, फिर आगे, फिर आर लिख दिया और ला पहला वाला लास्ट में चला गया वी. तो आपका क्या हो जाएगा, H T A E R V. तो इसका आंसर कौन से ऑप्शन में आ रहा है? Option B, H T A E R V, H T A E R V, option B is right answer. अगला है दिए गए विकल्पों में से लुप्त संख्या ज्ञात कीजिए। यहाँ पर देखिए लुप्त संख्या बतानी कि क्या आएगी, तो हम लोग एक एक पंक्ति को लेकर सॉल्व करेंगे, पहली पंक्ति को, फिर दूसरी पंक्ति को, फिर लास्ट में तीसरी पंक्ति को। पहली और दूसरी पंक्ति में नंबर कौन कौन से, इकतालीस और अट्ठावन। इन दोनों को जो तरीका लगेगा इन दोनों को निकालने में, वही तरीका तीसरी पंक्ति में लगा देंगे। तो पहली पंक्ति में बड़ा नंबर है इकतालीस, इसको निकालने का क्या तरीका होगा, इकतालीस से पहले कौन कौन से नंबर है, पाँच और चार, तो पाँच का स्क्वायर कर देंगे और प्लस चार का स्क्वायर कर देंगे, तो पच्चीस प्लस सोलह कितना आ गया आपका, इकतालीस। अब यही तरीका दूसरी पंक्ति में लगाएंगे, अट्ठावन लाना है तो अट्ठावन से पहले कौन कौन से नंबर है, सात और तीन, तो सात का स्क्वायर किया और प्लस तीन का स्क्वायर किया, तो उनचास प्लस नौ कितना हो गया आपका, अट्ठावन। सेम टू सेम तरीका तीसरी पंक्ति में लगाएंगे, दस का स्क्वायर कर देंगे प्लस दो का स्क्वायर कर देंगे, तो सौ प्लस चार मतलब आपका आंसर आ जाएगा एक सौ चार। Option D is right answer. Question देख लेते हैं। कमल जो है पूर्व की ओर बीस मीटर गया, मान लेते हैं स्टार्टिंग पॉइंट ये है, और पूरब की ओर कितना गया, बीस मीटर। फिर बाईं ओर मुड़ा और पंद्रह मीटर चला, तो बायां आपका यहाँ से क्या हो जाएगा, ऊपर की तरफ कितना चला, पंद्रह मीटर। और पंद्रह मीटर चलने के बाद दाईं ओर मुड़कर पच्चीस मीटर चला, तो दायां कौन सा हो जाएगा, इधर की तरफ कितना चलता है, पच्चीस मीटर। फिर दाईं ओर मुड़कर पंद्रह मीटर चला, तो आपका यहाँ से दायां कौन सा हो जाएगा, नीचे की तरफ कितना चलता है, पंद्रह मीटर। कमल आरंभिक स्थान से कितनी दूर पर है, तो देखिएगा इस कलर, थोड़ा सा कलर को चेंज करते हैं। स्टार्टिंग पॉइंट ये है और यहाँ से यहाँ तक की दूरी है बीस, तो अब ये वाली दूरी कितनी होगी, ऊपर पच्चीस है तो ये भी आपकी पच्चीस हो जाएगी, तो बीस प्लस पच्चीस कितना हो जाएगा, लास्ट पॉइंट तक की दूरी पैंतालीस metre. Option D is right answer. अगला देख लेते हैं क्वेश्चन क्या कहता है, विकास पूरब की ओर चलता है। मान लेते हैं यहाँ पर स्टार्टिंग पॉइंट है, पूरब दिशा इधर होती है, पूरब की ओर चलता है। कुछ दूर चलने के पश्चात भाई दाईं ओर मुड़ता है, तो दायां क्या हो जाएगा, नीचे की तरफ। कुछ दूर चलने के पश्चात फिर भाई दाईं ओर मुड़ता है, तो दायां आपका कौन सा हो जाएगा, दायां आपका इधर हो जाएगा। ओके, कुछ दूर चलने के बाद अंत में भाई बाईं ओर मुड़ता है, तो बायां आपका कौन सा हो जाएगा, नीचे की तरफ। अब भाई किस दिशा में जा रहा है, नीचे दिशा कौन सी होती है, नीचे दिशा होती है दक्षिण की ओर, तो आपका आंसर हो जाएगा दक्षिण। Option B is right answer. छह मित्र हैं A B C D E F, पूरब की ओर मुंह करके एक पंक्ति में बैठे हैं, तो पूरब दिशा आपकी इधर की तरफ होती है और एक पंक्ति में छः लोग बैठे हैं A B C D E F, तो बना लेते हैं पाँच और एक छः, पूरब की ओर पंक्ति में बैठे हैं। और आगे क्या कहता है, सी बीच में है ए और ई के, तो देखिए ए और ई के बीच में है सी, तो हम लोग क्या करते हैं, ए को अगर हम लोग इधर मान लें और ई को जो है हम लोग इधर मान लें, ओके, और ए और ई के बीच में क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, हो गया। आगे कहता है बी जो है ई के निकटतम दाएँ, तो निकटतम दाएँ ई का क्या होगा, नीचे की तरफ, तो बी कौन हो जाएगा, ई के निकटतम दाएँ। आगे कहता है लेकिन डी के बाईं ओर है, तो अगर डी अगर इधर होगा नीचे की तरफ तो डी का बायां क्या हो जाएगा, बायां क्या हो जाएगा, ऊपर की तरफ, तो डी के बाएं क्या हो जाएगा, बी बन गया आपका। एफ जो है दाएँ छोर पर नहीं है, तो मतलब नीचे नहीं है, तो वो कहाँ होगा, ऊपर की तरफ, बाएँ तरफ, तो एफ आपका ऊपर हो जाएगा। आगे कहता है बाएँ छोर पर कौन है, तो बाएँ छोर पर आपका आंसर क्या हो जाएगा, F. Option B is right answer. अगला है नीचे दिए गए विकल्पों में से कौन सा निम्नलिखित शब्दों का सार्थक आरोही क्रम दर्शाएगा। इसका देखिए आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। पहले बिंदु बनाएंगे, उसके बाद रेखा खींचेंगे, फिर कोण बनाएंगे, उसके बाद त्रिभुज, फिर त्रिभुज से वर्ग। अगला देखिए क्वेश्चन, यहाँ पर क्वेश्चन मार्क लगा है, यहाँ पर कौन से अल्फ़ाबेट आएंगे। तो हम लोग क्या करते हैं, सभी के पहले पहले अल्फ़ाबेट उठा लेते हैं। सी से बनाते हैं आई, सी का कोड होता है तीन, आई का नौ होता है, तो तीन से छः बनने में क्या, तीन से नौ बनने में छः जोड़ा। अब आई से एन बनाते हैं, एन का कोड होता है चौदह, क्या होता है चौदह, तो नौ से चौदह बनने में कितना जोड़ा, पाँच। अब देखिए पहले छः जोड़ा फिर पाँच जोड़ा, मतलब एक एक घटता जा रहा है, तो छः के बाद पाँच, पाँच के बाद क्या होगा, चार घटेगा, सॉरी चार जोड़ेगा, तो चौदह में चार जोड़ेंगे तो आपका आ जाएगा अट्ठारह। अठारह किसका होता है, आर का। पहला अल्फ़ाबेट हमें क्या मिल गया, आर। अब सभी के दूसरे दूसरे उठा लेते हैं, सी डी से बनाते हैं जे, डी का कोड होता है चार और जे का होता है दस, चार से दस बनने में कितना जोड़ा, छः। अब जे से बनाते हैं ओ, ओ का कोड कितना होता है पंद्रह, दस से पंद्रह बनने में कितना जोड़ा, पाँच, तो इसमें भी क्या हुआ, पहले छः जोड़ा फिर पाँच जोड़ा, तो आगे आप कितना जोड़ेगा, चार जोड़ेगा, तो पंद्रह में चार जोड़ेंगे तो उन्नीस, उन्नीस किसका होता है, एस का। तो दो अल्फ़ाबेट आपको मिल गए आर और एस। ऑप्शन बी में दो अल्फ़ाबेट स्टार्टिंग के आर और एस आ रहे हैं, नहीं आ रहे तो ये कट। ऑप्शन सी में भी नहीं आ रहे, ऑप्शन डी में भी नहीं आ रहे, लेकिन ऑप्शन बी में स्टार्टिंग के दो अल्फ़ाबेट are और एस आ रहे हैं, तो option B is right answer. अगला देखिए क्वेश्चन क्या है, यहाँ पर लगा हुआ क्वेश्चन मार्क, एक जो होता है ये एक का स्क्वायर हो जाएगा, उनचास जो हो जाएगा ये सात का स्क्वायर हो जाएगा, इक्कीस जो हो जाएगा ये ग्यारह का स्क्वायर हो जाएगा, एक सौ इक्कीस, दो सौ नवासी हो जाएगा सत्रह का स्क्वायर। अब देखिए एक और सात और ग्यारह और सत्रह ये सभी क्या हैं, अभाज्य संख्या जो स्वयं से कटती हैं। अब देखिए ग्यारह और सत्रह के बीच कौन सी ऐसी अभाज्य संख्या है जो आ जाएगी क्वेश्चन मार्क की जगह, तो वो हो जाएगी तेरह। तो अगर तेरह का स्क्वायर करें तो हमें क्या मिलेगा, एक सौ उनहत्तर। Option B is right answer. अगला है जीरो कमा दो कमा छः कमा बारह कमा बीस कमा आगे है क्वेश्चन मार्क आगे है बयालीस, तो क्या आएगा क्वेश्चन मार्क की जगह। तो देखिए जीरो से अगर दो बनाया तो इसमें कितना जोड़ा, दो जोड़ा। दो से छः बनाया तो आपका जोड़ा चार, छः से बारह बनाया तो आपका जोड़ा छः, बारह से बीस बनाया तो आपका जोड़ा आठ। अब एक चीज़ देखिए, दो से चार तो दो जोड़ा, चार से छः दो जोड़ा, छः से आठ दो जोड़ा, तो आगे भी दो जोड़ेगा। इस दो को आठ में जोड़ेंगे तो दस, और इस दस को बीस में जोड़ेंगे तो आपका आ जाएगा आंसर तीस। Option B is right answer. अगला देखिए क्वेश्चन है, यहाँ पर दो क्वेश्चन मार्क लगे हुए हैं, यहाँ पर कौन से अल्फ़ाबेट आएंगे। तो देखिए सबसे पहले टी से आर बनाते हैं। टी का कोड कितना होता है ट्वेंटी, आर का होता है अट्ठारह, तो बीस से अठारह बनने में क्या हुआ दो घटा। अब आर से पी बनाते हैं, पी का कोड होता है सोलह, अठारह से सोलह बनने में क्या हुआ दो घटा। अब पी से एन बनाते हैं, एन का कोड होता है चौदह, सोलह से चौदह बनने में क्या हुआ दो घटा। एन से एल बनाते हैं, एल का कोड होता है बारह, चौदह से बारह बनने में क्या हुआ दो घटा। तो आगे भी सभी में दो दो घटेगा, तो बारह में दो घटाया तो दस, दस में दो घटाया तो आपका आ जाएगा आठ। दस किसका होता है जे का, आठ किसका होता है आर का, तो जे और आर आपका आंसर हो जाएगा। सॉरी आर नहीं होगा, एच होगा, आठ होता है एच का, तो जे और एच आपका आंसर हो जाएगा, तो option B is right answer. अगला देखिए क्वेश्चन मार्क यहाँ पर लगा हुआ है, यहाँ पर कौन से अल्फ़ाबेट आएंगे। तो इस टाइप के क्वेश्चन में क्या होता है, जो तरीका पहले से दूसरे बनने में लगता है वही तरीका आगे अप्लाई करते हैं। तो हम लोग क्या करते हैं, आर टी से डब्ल्यू जेड बनाते हैं। आर टी, आर का कोड होता है अट्ठारह, टी का होता है बीस, इससे आपका बनना है डब्ल्यू और जेड। डब्ल्यू का कोड होता है तेईस, जेड का होता है छब्बीस। अठारह से तेईस बनने में क्या हुआ पाँच जोड़ा, और बीस से छब्बीस बनने में छः जोड़ा। यही तरीका पी आर के लिए लगाएंगे। पी आर, पी का कोड होता है सोलह, आर का होता है अट्ठारह। पहले में पाँच जोड़ेंगे तो आपका आ जाएगा इक्कीस, और दूसरे में छः जोड़ेंगे तो आपका आ जाएगा चौबीस। इक्कीस किसका होता है यू, चौबीस होता है एक्स का, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा U X. Option A is right answer. अगला देखिए क्वेश्चन, यहाँ पर क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है। तो इस टाइप के क्वेश्चन में क्या होता है, पहले का जो तरीका, पहले से दूसरे बनने में जो तरीका लगेगा वही तरीका आगे अप्लाई करेंगे। तो ए सी एफ से हम लोग जे एल ओ बना लेते हैं सबसे पहले, ए सी एफ, तो इससे क्या बनाते हैं जे एल ओ। ए का कोड होता है एक, सी का कोड होता है तीन, एफ का होता है छः, और जे का होता है दस, एल का होता है बारह, ओ का होता है पंद्रह। एक से दस बनने में कितना जोड़ा नौ जोड़ा, तीन से बारह बनने में नौ जोड़ा, और छः से पंद्रह बनने में नौ जोड़ा। सभी में नौ नौ जोड़ रहा है, तो यू डब्ल्यू जेड में भी यही करेंगे। यू का कोड होता है तेईस, सॉरी बाई इक्कीस होता है, डब्ल्यू का कितना होता है तेईस होता है, जेड का होता है छब्बीस। इक्कीस में नौ जोड़ेंगे तो छब्बीस तक तो जाएगा आपका। छब्बीस तक जाने के बाद आपका कितना हो जाएगा चार आ जाएगा। ओके, इसके बाद तेईस में नौ जोड़ेंगे तो तीन तो यहाँ हो गया छब्बीस तक, उसके बाद छः, छः आ जाएगा। फिर छब्बीस, सॉरी तेईस में छः नौ जोड़ा था, अब छब्बीस में नौ जोड़ेंगे तो आपका नौ आ जाएगा। चार कोड किसका होता है डी का, छः होता है एफ का, और नौ किसका होता है? आई का। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? D F I. Option D is right answer. अब देखिए यहाँ पर है आगे क्वेश्चन मार्क, यहाँ पर क्या आएगा? तो हम लोग पीछे वाले का तरीका ढूंढते हैं। पच्चीस जो होता है ये पाँच का स्क्वायर होता है लास्ट नंबर, और एक सौ पच्चीस जो होता है पाँच का क्यूब होता है। इसी प्रकार सत्ताईस जो होता है ये तीन का क्यूब होता है। तो पीछे देखिए पाँच का क्यूब हुआ, उसके बाद पाँच का स्क्वायर हो गया, तो पीछे भी क्या होगा? तीन का स्क्वायर हो जाएगा। तीन का स्क्वायर क्या होता है? नौ। Option B is right answer. अगला देखिए क्वेश्चन मार्क क्या कहता है, तो इसमें क्या करेंगे, दूसरे से पहला बनाने का तरीका ढूंढेंगे। 125 जो होता है ये पाँच का क्यूब होता है, ये तो आपको पता होगा। अब हमें क्या करना है, 125 से 25 बनाना है, तो 125 में अगर पाँच का डिवाइड करें तो हमें क्या मिल जाता है? 25। तो इसमें भी हम लोग पीछे भी यही तरीका लगाएंगे, तो इकतीस सौ पच्चीस में भी पाँच का डिवाइड करेंगे तो हमें क्वेश्चन मार्क की जगह संख्या मिल जाएगी, तो क्या आ जाएगा? 625। Option B is right answer. आज का लास्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर देखिए क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है, तो जो तरीका पहले से दूसरे बनने में लगेगा वही तरीका आगे अप्लाई करेंगे। तो देखिए प्रेम का जो विलोम शब्द होता है वो घृणा होता है, तो मित्र का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? शत्रु। Option D is right answer. तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू, धन्यवाद।